भिवानी के बड़े सरा गाउं में सरपंच चुनाव की रंजिश को लेकर 16 निवेंबर को दना दन गोलियां दाग कर महिंदर के हत्यारे शार्प शूटर मनोज उर्फ गंजु को C.I.A.2 पुलिस ने गिरफतार किया है आपको बता दे कि इस खुनी संघर्ष में अब तक 6 लोगों की हत्या की जा चुकी है बता दें कि बड़े सरा गाउं में ये खुनी संघर्ष साल 2017 में शुरू हुआ था ततकालीन सरपंच सुदेश की दसवी की मार्क शीट आल्टियाई के तहत फर्जी मिली थी जिसके बाद सरपंच सुदेश और उसके पती बबलू को जेल हो गई इसके बाद आल्टियाई लगाने वाले बलजीत और बबलू गुट में खुनी संघर्ष शुरू हो गया शुरूआत में बलजीत समेत उसके गुट के एक एक कर चार साल में पाँच लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया 2017 में बलजीत उसके चाचा भले और ताउ महिंदर की हत्या की गई फिर बलजीत गुट के ही पूर्वसर पंच पवन को साल 2019 में गोली मार कर मौत के घाट उतार गया साल दो हजार बीस में बलजीत के ताव की घर के बाहर गोली मारकर हत्या कर दी गई इसी सोलह नवेंबर को बजेसरा गाउं में फिर से खूनी खेल हुआ बजेसरा गाउं में शाम को बलजीत गुट के बाइक सवार तीन युवकों ने महिंदर और अजीत पर दरजनों गोलिया दागी जिसमें महिंदर को तीन गोली लगने से मौके पर ही मौत हो गई और आठ गोलियों से चलनी अजीत का इलाज चल रहा है भिवान E.S.P. अजीत सिंग्शी खावत ने मामले की गंभिरता को देखते हुए ये केस CIA 2 पुलिस को सौपा इस पर कारवाई करते हुए सब इंस्पेक्टर अशोक मलिक ने महिंदर के हत्यारे शार्प शूटर मनोज उर्फ गंजु को गिरफतार किया है क्यों भी बोली बारे में गायल है जो फिलाद भी जिसका उप्सार चेट रहा है जो गटना के सम्मझ में स्रीमान पुलिस अधिक सक्यादेश सनुसार और अरोपियों की शिकर गरफतारी के लिए आदेश जारी किये गए जिसमें कारवाई करते हुए हमारे स्टाफ के सब इंस्प्रिक्टर प्री असोप कुमार ने इसमें एक आरोपि को गरफतार करने में से बंता हासिल की जिस आरोपि का नाम मनोज रूप गंजू पुत्तर जैविर सिंग निवासी दिनोजगा मकारेने वाला है जिसके गरफतारी बाइस गरफतारी बाइस गरफतार बाइस को सबा साथ वजे खतली फाटक से हुई सब इंस्पेक्टर सुमित ने बताया कि बड़े सरा गाउं में दो पक्षों में सर पंच चुनाव को लेकर रंजश चल रही है जिसको लेकर लगतार हत्याकांड हो रहे है उन्होंने कहा कि आरोपी शूटर मनोज उर्फ मंजू बड़े सरा निवासिस सिलक का साथी और तीसरे शूटर की पहचान नहीं होई है उन्होंने बताया कि सिलक और तीसरे शूटर की तलाश जारी है आरोपी रिमांट पर है जो भी इजी निकल रहे हैंगे और शेयर के भी जाएंगे बता रहा कि मुगत अभी कप्तीस जारी है तो अभी नाम वगरा जैसे जैसे सामने आएंगे तो जैसे बता दिये जाएंगे बहराल यूतो सरपंच चुनाव भाईचारे और गाउं के विकास के चुनाव माने जाते हैं पर बड़े सरा गाउं में एक ही परिवार इन चुनावों को लेकर ऐसा दो गुटों में पटा कि पाँच सालों में दोनों परिवारों के छे लोगों की निर्मा महत्या हो गई हैरानी की बात ये है कि खूनी संगर्श थमने के बजाए लगातार जारी है सत्य खबर के लिए भिवाने से दिपक मुट्रेजा की रिपोर्ट